तो बात कर रहे हैं हम एक्सप्लॉइटेशन इन मीडिया। एक्सप्लॉइटेशन का मतलब कि किसी को एक्सप्लॉइटेशन का उर्दू में क्या मतलब होगा मेरे को तो पता भी नहीं है। अच्छा मैं अपना मेकअप भी स्टार्ट कर दूं ना, मैं मेकअप तो बिल्कुल ही भूल गई हूँ करना। एक्सप्लॉइटेशन का मतलब क्या होगा मुझे बताओ। इश इस्तेहसाल, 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 अच्छा इस्तेहसाल कहते हैं उसको, यानी किसी का इस्तेमाल करना, you know exploit करना किसी को, यानी किसी का इस्तेमाल करना। तो ये चीज हमने देखी है कि हॉलीवुड में हुई है, ये चीज बॉलीवुड में भी हुई है और ये चीज Pakistan में भी होती है। मैं खुद मीडिया में रह चुकी हूँ। अब मैं किस किस की पोलिंग खोलूंगा? अगर मैं पोलिंग खोलने में आ जाऊँ ना और मेरे पास उस वक्त कैमरे होते हैं ना, तो मैं इन सब लोगों की पेंटें उतार रही होती आज, क्योंकि मेरे पास प्रूफ नहीं है, इस वजह से मैं कुछ बोल नहीं सकती हूँ। मगर ये हो जाएगा ना कि इसका वर्ड अगेंस्ट वो, और अगर मैंने मुंह खोल भी दिया तो ज्यादातर लोग आके मेरी ही कैरेक्टर असैसिनेशन करेंगे, कहेंगे ये तो है ही लड़की ऐसी है ना, ये तो है ही लड़की ऐसी, इसमें तो हर कोई वो करेगा, ये तो झूठ बोल रही है, ये तो वो है, क्योंकि हमारे साथ होता ही यही है। इसी वजह से तो लड़कियां आके बताती नहीं है कि भाई हमारे साथ ये हो गया, क्योंकि हमारे मुल्कों में उसी लड़की को ही गटर में कर देते हैं, उसी की कैरेक्टर असैसिनेशन कर देते हैं। तो बहुत सारी लड़कियां हैं वो बोलती नहीं है, वो बात ही नहीं करती हैं, वो कहती हैं छोड़ो यार दफा करो, you know हमारी लाइफ बच गई, बस that's it. सो अब हम बात कर रहे हैं, मैं स्टार्ट करती हूँ हॉलीवुड से। हॉलीवुड का जो सबसे बड़ा केस आया था वो इस बंदे का है, और इस ये बंदा भी इतने अरसे से हॉलीवुड में है और ये कर रहा था लड़कियों को एक्सप्लॉइट, जबरदस्त एक्सप्लॉइट कर रहा था। और अगर आप जब आप नाम देखोगे किन किन को है, अच्छा तो इनके विक्टिम्स आप देखिए, एंजेलिना जोली, एंजेलिना जोली कितना बड़ा नाम है, कैरा डेलेविंग, पता नहीं क्या है इसका नाम यार, I I can't I can't pronounce it, but Cara, Gwyneth Paltrow, Gwyneth Paltrow कौन नहीं जानता है, कौन नहीं जानता है, हेदर ग्राहम, इसको कौन नहीं जानता, आ, क्या नाम है इसका, लिजेट गिज गीस गेस, लिजेट गेस, फिर ये लिसेट एंथनी, रोजेना आर्टिक, एम्बर बटिलियाना, एंजी एवरहार्ट, एमा डी कोम्स। अच्छा, सो ये सारी लड़कियां हैं जो बाद में आई हैं, बाद में आई हैं। सबसे पहली जो थी वो थी एलिस एवंस, जिसने फर्स्ट टाइम टेलीग्राफ जो न्यूज़पेपर है उसको अप्रोच किया कि ये जो है इसने मेरे साथ अनअप्रोप्रिएटली बिहेव किया है, और ये वाली एलिस एवंस जो है ये बंदी, राइट। तो she was the first one जिसने आके ये बात बोली कि ये जो है इस तरह से एक्सप्लॉइट कर रहा है। और और कभी कभार you know एक दो क्लिप्स ऐसे थे जो लोगों ने देखे हैं, you know एक दो बंदियां थी वो कह रही थी कि ओ my God आप वहां जा रही हो, हैरी वाइनस्टाइन के पास जा रही हो, जरा ख्याल से रहना। यानी ये पूरे मीडिया को पता था, ये पूरे हॉलीवुड को पता था कि बंदा कैसा है, मगर कोई इसके ऊपर आवाज नहीं उठा रहा था, ये सबको पता था। ओपरा हो जाए तो पता नहीं कितने बड़े बड़े नाम हम उठा लो तो वो इसके साथ एसोसिएट करते थे, ठीक है ना। और सिर्फ यही नहीं, पॉलिटिशियंस भी एसोसिएट करते थे इसके साथ। जैसे एक वो जेफरी एप्स्टीन का भी केस आया था ना, तो तो ये हाँ हॉलीवुड का डायरेक्टर था ये, और इस पे जब अभी ये मेरे ख्याल से जेल में है, इस पे केस चल रहा है। कल मैं पढ़ रही थी कि इसके ऊपर मेरे ख्याल से कितने चार्जेस लगाए थे, दस या ग्यारह चार्जेस लगे थे, उसमें से एक ड्रॉप हो गया है, मगर the other ones are still going. मगर एक बंदी ने हिम्मत की और आई वो आगे और उसने ये करा। मगर आप ये भी देखो ना कि इनमें से कितनी लड़कियों ने अपना करियर भी बना लिया, राइट, कुछ देना पड़ा उनको और फिर उन्होंने अपना करियर बना लिया, विच I don't जज। मैं किसी पे जज नहीं कर रही हूँ कि आ, मैं किसी को जज नहीं करती। अगर आपने अपने फ़ायदे के लिए, अपने करियर बनाने के लिए, if you had to do it, it is all power to you कि आप कर सकते हो। मैं मैं इस पे कोई कमेंट नहीं पास करना चाह रही हूँ, क्योंकि देखो टैलेंट पे हर किसी को काम मिलना चाहिए, मगर जब ऑप्शन ही ना हो, जब ऐसे भेड़िए बैठे होंगे तो आप क्या कर सकते हो, राइट। और ये एक्सप्लॉइटेशन और जगहों पे भी होती है, ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ मीडिया में, मीडिया में ज़्यादा होती है, ये मीडिया में कोई रो देखने वाला नहीं है, कोई मॉनिटर करने वाला नहीं है। वर्क प्लेस हरासमेंट के तो लॉज बने हुए हैं, तो आप किसी ऑफिस में ऐसी हरकत करोगे तो बंदी जाके कंप्लेन कर सकती है फौरन, and then you will be you know. मगर अब ये देखो कि ये बंदा इतना अमीर बंदा, इतना पावरफुल बंदा, फिर भी देखो इसको पकड़ा गया और इसको जेल में डाला गया। ठीक है, जल्दी जल्दी से मैं जरा आगे और करूंगी इस पे बात, क्योंकि बहुत टाइम हो गया। अच्छा, दूसरा जो बंदा है जिसको मैं आपको दिखाना चाहती हूँ वो थे बिल कॉस्बी। दूसरा जो एक बंदा है जिसपे बातें आई हैं, जिसपे लोगों ने बातें की हैं, वो था बिल कॉस्बी। बिल कॉस्बी अब तो बहुत उसकी एज हो गई, I think like he is eighty eighty वगैरह है, मगर उसका जो केस हुआ है मैं आपको बताती हूँ कि वो अरेस्ट हुआ।
And he got he is free now ठीक है? अब वो निकल गया है जेल से बाहर और उसने पता नहीं कितनी लड़कियों को उसने खुद कन्फेस किया था। तो ये है बिल कॉस्बी जी, जुलाई ट्वेल्व ट्वेंटी नाइनटीन थर्टी सेवन में इनकी पैदाइश हुई है और यहाँ देख लेना, Bill Cosby wife ditches her wedding ring headed for 400 million divorce. ये तो कल की बात है, 400 मिलियन डिवोर्स होने वाली है इनकी वाइफ। ऑफ कोर्स वाइफ छोड़, अभी तक छोड़ा नहीं उसने। um, ये देखिए, Bill Cosby is a free man after Pennsylvania Supreme Court. So ये अरेस्ट हुए थे, इन्होंने खुद कन्फेस किया था कि मैंने लड़कियों को ड्रग्स देकर उनके साथ जिनसी ज्यादती की और उनको यूज किया। अब ये फ्री क्यों हो गए? आप पूछ रहे हो कि भैया ऐसे कैसे, ये तो यूएस का कोर्ट ऐसा तो वैसा। तो मैं आपको बताती हूँ कि हुआ ये कि जो डिटेक्टिव से या जो भी इनके जो दूसरे तरफ से लोग थे ना, लॉयर्स वगैरह, उन्होंने इससे कहा कि आप डील बनाइए इसके साथ कि आप कन्फेस कर लो, आप कन्फेस कर लो और आप ये चीजें अगर बोल दोगे तो आप पे हम फिर कोई चार्जेस नहीं लाएंगे, ठीक है ना। ये बात इनको बोली गई तो इसने बोल दिया, इसने कन्फेस कर लिया। फिर उसके बाद इन लोगों ने कोशिश की कि इस पे चार्जेस लेकर आए, मगर कोर्ट ने कहा नहीं, आपने तो ऑलरेडी डील बना ली थी, तो अब आप उसके ऊपर चार्जेस नहीं ला सकते हो। और इस वजह से ये बंदा आज फ्री घूम रहा है। यानी उसकी एज भी आप देखो तो he is very old now. मगर मेरी बात ये समझ में नहीं आती है कि ये लोग, इन लोगों के पास इतना एक्सेस होता है, इतना एक्सेस होता है टू गर्ल्स, जो औरतें हैं, यानी बिल कॉस्बी एक स्टार था, you know, star struck जो कहते हैं ना, ग्रुपीज और ये सारे जो you know जो मेटल बैंड्स हैं, इनकी ग्रुपीज होती हैं ना, आपको तो लड़कियां मिल रही होती हैं, लड़कियां आपके साथ सोने के लिए तैयार हैं, तो फिर आपको ये हरकत करने की क्या जरूरत होती है, right? I have no idea, I have no idea. पहलो इन्हें मान लीजिए हारिस गाल जी, देखो मुझे नहीं परवाह कि मुझे कितने लोग देख रहे हैं कि नहीं, मुझे ये बताओ जब मुझे नहीं परवाह होती है तो आप लोगों की गांड में क्यों इतनी वो लगी होती है? मुझे दो बंदे यहाँ बैठ के देखें, मेरा कंटेंट चूतिया पे का कंटेंट नहीं है, मैं इस पे काम करती हूँ, मैं मेहनत करती हूँ, मैं चीजें निकाल के लाती हूँ। तो please I don't don't compare me to others. I am not Amit and I am definitely not, okay ना, thank you. Um, so ये बिल कॉस्बी था, तो ये हॉलीवुड में भी चलती है ये चीज, अब जरा बेहतर हो गई है जब से वो मी टू मूवमेंट स्टार्ट हुई है, तो it has gotten a little better कि अब लड़कियों को ये है कि हाँ वो आगे आके बात कर सकती है इस पे। और अब इतना I guess I hope कि लोग इतना ट्राई नहीं कर रहे हैं you know to exploit women. Michael Jackson ने कितने बच्चों के साथ किया था? हाँ, माइकल जैक्सन का भी केस आया था कि वो बच्चों के साथ uh, वो करता था, you know, तो थैंक यू यासीन जी। अच्छा अब मैम हो गई मैं। <laughs> माइकल जैक्सन के भी ऊपर आए थे केसेस बने थे। आई डोंट थिंक कि उसको चार्ज किया गया था, I don't think he was charged, मगर ज्यादातर उसने बच्चों को आई थिंक पे कर दिया था उनको, दे पेड देम ऑफ।